जाहिन प्यारे दोस्तों प्यारे दोस्तों मासुतों दोस्तों सबसे बड़ी बात ये वीडियो में है कि 35 से 40 नंबर जिसके आ रहे हैं उनके लिए मैंने इस पेशल वीडियो बनाया है कि आपका सेलेक्शन होगा कि नहीं होगा अगर आपका सेलेक्शन होगा तो मैं बता करता हूं North East को इंक्लूट करता हूं South Indian Union करी सब के बार में बताओंगा male female male female दोनों को क्योंकि female में कहीं न कहीं थोड़ा chances बढ़ जाते हैं ठीक है कुछ उनका cut-off क्या है कम जाने वाला है तो अब सबसे बड़ी बात यह है normalization दोस्तो normalization में एक अफवा फैलाई जा रही है इस अफवा से आपको बचना है लोग यह कह रहे हैं कि 18 से 25 नमबर बढ़ेगा बहुत सारी YouTube में आपको वीडियो मिल जाएंगे ठीक है लोग क्या कह रहे हैं कि 40 नमबर आपको आ रहा है 25 नमबर आपको मिलेगा और आपको कितना हो जाएगा 65 हो जाएगा 70 हो गा तो वो सिर्थ भ्रहम फैला रहे हैं आप उन भ्रहम उससे दूर रहना है ठीक है अर दूसरी बात है कि दोस्तो मैंने मैंने भी normalization का वीडियो बन जाए लेकिन तब भी मैंने बोलते कि possible बहुत कम है लेकिन मैंने आपको बस इतना हर वीडियो मैंने आपको बता है कि आपके maximum 12 से 15 नमबर बढ़ेंगे 15 नमबर बहुत rare case होगा आपके maximum 9 से 12 नमबर ही बढ़ेंगे इस से जादा आपके नमबर नहीं बढ़ने वाले मैं उस 25 नमबर बढ़ेंगे 25 नमबर 20 नमबर अलग अलग लोग बता रहे हैं पर ऐसा कुछ नहीं है थेखिए इस बात से आपको बिलकुल आगाह कर रहा हूं कि आगे आप एक उमीद ना लगाएं कि आप सोचे मेरे 45 नमबर आ रहे हैं 50 नमबर आ रहे हैं वोको 20 नमबर 25 नमब म और निरास्ट नहों अगर बताने वाला हूं कि आपका सेलेक्षन होगा कि नहीं होगा कि अगर आपका सेलेक्षन नहीं होगा दोस्तों तो मैं सिंपल सी बात कह रहा हूं कि बहुत सारे एक्जाम आपने कि अगर्पनस्तों वाला है दोस्तों दोसरा चीज यह है कि सेंटल का एक्जाम है दिल्ली पुलीस आप दे सकते हो उससे एक्जाम को अब दूसरी बात ये है दोस्तों दूसरी बात ये है कि आपका ओलेडी क्या कहते हैं इसके बाद ओलेडी रेलवे गुरूप डी का चल रहा है आने वाले टाइम में रेलवे की वेकेंशिया और आने वाली है और दोस्तों मैं कल से कल से मैं स्टेडी वीडियो बन इम्पोर्टन टॉपिक कराऊंगा और आपको वही कोशन मिलेंगे ठीक है तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आप चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे आपको वीडियो मिले तो अब हम ज्यादा देर ना करके चलते हैं अपने में टॉप तो नौर्थ इंडियन, साउफ इंडियन की बता दूँ अगर आप जेनरल में है तो अगर आपके 35-40 नमर आ रहे हैं तो ज्योप और आपके आ रहे हैं तो आपका निकल जाएगा ठीक है आपका निकल जाएगा इस बात को आप ध्यान रखिए ठीक है इस बात को आप ध्यान रखिए कि अगर आप जेनरल में हाते हैं और आपके 35 से 40 हा रहे हैं इन इस्टेट में तो आपका फिजिकल निकल जाएगा इन इस्टेट में नौथ इंडियन और साउथ इंडियन की बात कर रहा हूँ, अभी मैंने जम्मू कार्समीर audio Aidaceau के बात नहीं की बात नहीं की, ये मैं physical की बता रहा हूँ, ये mail की बात कर रहा हूँ ठीक है, mail की बात कर रहा हूँ अगर आपका इतना number आ रहे है, तो आप बिल्कुर First tb running Start करते मैं Final की बात नहीं कर रहा हूं क्यों मैं Physical की बात कर रहा हूं अराम से निकलेगा जर्ली जर्ली वीडियो में लिए दोक बनाना है अब बचे यहствеेट इन स्टेयर में IMAIL की बात कर लो General में अगर आपके 35-40 आ रहे हैं दोस्तो 35-40 आ रहे हैं अब फीमेल में आराम से फिजिकल निकलेगा, अब बचा फिजिकल आराम से निकलेगा, ठीक है, 35 से 40 आ रहे हैं, तो आपका फिजिकल निकलेगा, अब दूसरी बात है, कि अब आपको सेलेक्शन के लिए क्या करना है, तो सेलेक्शन के लिए बता दो, अगर आपका 35 से 40 आ र को बता दी आप समझ गया होंगा अब चलते हैं हम नेस्ट वीडियो में क्योंकि हम टाइम ज्यादा नहीं बेश्ट करना आप जो यह स्टेट है तो इन इस्टेटों को बता दूं अगर मैं जारखन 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 जारख प्रफिजिकल निकल जाएगा तब निकलेगा दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह तब निकलेगा जब आपके 10 नंबर बढ़ेंगे ठीक है तो अगर आपको लगता है कि हार्ड पेपर है तब तयारी करिए और आपको लगता है कि पेपर सरल था तो मैं कहता हूँ अब आप बिल्कोल तयारी मत करिये हाँ A C और O B C वाले तयारी कर सकते हैं लेकिन मैं बताना हूँ जैनरल और O B C वाले तयारी नहीं करें तयारी मत करिए आप त्यौर वाले हैं आप बिल्कुल तयारी मत करिए गर आप इनीश्तेयी इस्टे cieट में अगर आपका 35-40 आ रही है कितना नंबर बढ़ेगा दोस्तों कितना नंबर बढ़ेगा दस नंबर बढ़ेगा अगर आपको लगता है कि बढ़ सकता है तो करिए वरना आप टाइम मत खरा करिए दूसरे की तैयारी करिए simple सी बात मैं बोल रहा हूँ आपको simple सी बात मैं आपको बोल रहा हूँ आप दूसरे की तैयारी करें अपना time नहीं खराब करें time बहुत जारा है important है इसलिए मैं बोल रहा हूँ अभी बहुत लोगों में लगा रखे हैं कि 35 से 40 मेरा 35 आ रहा है मेरा 40 आ रहा है है 60 तक लगभग 60 मान के चलो on average यहां final cut-off जाने वाला है तो मैं आपको बोलूँगा अगर आपको shift hard लगता है 35-40 आता है 45 आता है तो बिल्कुल आप तयारी ना करो हाँ एक उमीद कौन लगा सकता है 35 और 45 में SC और ST वाले बस तयारी करें ठीक है अब बचा female अब बचा female तो female का मैं बात कर दूं 35 क्या कहते हैं 40 आ रहें तो अगर आप इन state से हैं तो एक उमीद लगा कर आप तयारी कर सकती है ठीक है एक उमीद लगा कर आप तयारी कर सकते हैं 35-40 में वरना female में ठीक है final के आपके chances बन सकते हैं अगर आपको normalization में 10 number मिल जाए तो आपके final के chance बन जाएगे लेकिन male के final के chance नहीं बनते normalization मिलने के बाद भी तब chances मिलेंगे जब उनको 25 नमर मिलेंगे ठीक है लेकिन 25 नमर मिलने वाला नहीं है ठीक है result आएगा उस दिन आपको पदा चलेगा ठीक है मैं कर रहा हूं male की बात कर रहा हूं 35 से 40 male की बात कर रहा हूं कोई chance नहीं है मैं कहता हूं कोई physical कभी कोई chance नहीं है क्यों क्योंकि अगर आपका मालिजे 10 number बढ़ता है तो आपका आपके इतना हो जाएगा आपका maximum 50 number होगा कितना होगा 50 number और मैं बता दूँ 50 number कोई भी state का top इतना नहीं जाएगा physical के लिए physical के लिए मैं बोल रहा हूँ तो आप अगर mail है तो बिल्कुल आपको आपकी कोई chance नहीं है मैं कहूंगा आप बिल्कुल कोई तयारी मत करिए इन state से हैं यह अगर अगर मैं आपको बोल देता हूँ कि आप तयारी करो आपका हो जायेगा आप खूस हो जाएगे डिक है कि अगर और ने बोल दिया है मेरा selection है और मैं बता रहा हूँ अभी मैंने बोला है अभी मैंने वीडियो बनाया है मैंने बुला है कि आपका selection नहीं होगा confirm है जो उमीद लगा कर बैठे होंगे वो क्या करेंगे dislike करके चले जाएंगे dislike करके चले जाएंगे क्योंकि उनको मैंने निरास कर दिया कोई दिक्कत नहीं है dislike देखो dislike like से मेरा कुछ होने वाला नहीं है ठीक है लेकिन सच्चाई जो है उस सच्चाई को आप समझो उस सच्चाई को समझो 35 से 40 नम्मर वालों का सिर्फ मैं इतना बोलूँगा आपको कि नेस्टिक तैयारी करो आप तब आपके लिए अच्छा है मैं आने वाले एक्जाम के लिए तैयारी भी करा रहा हूँ आप उन वीडियो को देखो ये वीडियो ना देखकर मेरे उन वीडियो को देखो तो साइद आपके लिए ज़्यादा बेनिफीट है मैं कहता हूँ आप से आप से आप जितने ही 35 चालिस वाले है आपको मैंने जिन-जिन को लगता है कि नहीं होगा मेरा वीडियो देखने की जरूत नहीं है ना किसी और का देखने की जरूत है हाँ वीडियो देखो लेकिन जो मैं स्टेडी वीडियो कल से बनाऊँगा उसको देखना आप ठीक है तब आपके लिए समल लो तैके तैके को तैयार करवा रहा हूं कि आप का सेलेक्षन की मैं गारांटी लेता हूँ कि आप तयारी करो गए सी इसी और एशिंटी नघकन फीमेल की ethics क्या को पूजींशन रहेगी अगर आपके आ रहे हैं 35 से 45 आप लोगत क्यासा पता देजह हूँ अगर आप वैसे उरहां लोग mixed 45 नमबर ठीक है 40 नमबर आ रहे हैं ठीक है 40 नमबर आ रहे हैं आपके ठीक है तो आपका मैं बता देता हूँ फिजिकल इन स्टेटों को बता देता हूं जैसी UP हो गया, बिहार हो गया राजस्थान, अर्याना हो गया राजस्थान हो गया, अगर आप इन स्टेट से 35 से 40 हा रहे हैं फीमेल की तो कितना नंबर बढ़ेगा आपका मालो 10 नंबर बढ़ता है, तो कितना हो जाएगा 40 से 50 हो जाएगा तब भी आपका फिजिकल नहीं निकलेगा इस बात को आप ध्यान रखी कम से कम फिजिकल आप मानगे चलो इन स्टेटों में कम से कम जो फिजिकल याने वाला है 55 प्लस तो मानगे चलो फिजिकल का मैंने और लिडी का टॉप बना रखा है इतना तो आप मान के चलो इतना तो जाएगा ही exactly क्या हूँ मैंने मेरे पुराने वीडियो जाकर देख सकते हैं कितना मैंने बनाये था ठीक है तो आप इतना द्यान रखा अगर आप इन स्टेट से हैं तो बहुत ही मुश्किल है जनरल वालों के लिए और OBC वालों के लिए अब बचा कहा है ST अब बचा है ST और ST का है तो ST और ST का मैं बता दूँ है आपका इस्टेट से इन स्टेट के हम बात कर लेते हैं 35 शार है है अपके, जटरर अन्युमंते हैं। तब मैं आपके इन्मीद 50% मैं। की सवाल है, ना तो मेल का सवाल है, ना फिमेल का सवाल है, इस बात को ध्यान रखियेगा. हाँ ST, OBC का साइद ST, ST और SC का साइद कुछ हो जाए ST वालों का होने के चांसे जादा है साइद कुछ हो जाए इन स्टेटों में कोई ऐसा स्टेटों जहां कम हो जाए मैं नहीं कह रहा हूँ लेकिन OVC और जनरल वालों की तयारी करने की कोई जरूरत नहीं है मैं आपको बता रहा हूं कि आप अब अब से दोस्तो SC और GD को रिजल्ट का बेट करें रिजल्ट जरूर देखें कभी-कभी लग ऐसा होता है कि यार मैं आज मैं बोल रहा हूं 20 नमबर नहीं आएगा 20 नमबर आ जाए मैं बोल रहा हूं 20 नमबर नहीं आएगा लेकिन 20 नमबर आ सकता है मैं कोई 100 परसन नहीं बोल रहा हूं लेकिन दोस्तों जो मैंने अभी तक रिसेंट्ली चीजे देखी है उस माध्यम से ही मैं बता रहा हूँ ठीक है उस माध्यम से बता रहा हूँ 99% मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका 20 नमबर 22 नमबर 25 नमबर नहीं बढ़ेगा ठीक है मुझे मुझे अपना उपर confidence है कि जो मैंने analyze किया उल्कुल सही है लेकिन अगर नमबर बढ़ भी जाता है तो कोई बहुत बढ़ी बात नहीं है लेकिन मैं इतना बता दूं दोस्तों 20-25 नमबर नहीं नमबर बढ़ेगा कोई सवाल ही नहीं होता है लोग लोग क्यों वीड़ो बना रहे है मैं आपको बता तो railway group D में railway में बढ़ता है 100 नमबर में 20-25 नमबर लेकिन उसका कारण भी इस कारण से वहां क्या है जो graduation level का पूछ लेता था इतना तफ रहता था इस कारण से वहां नमबर बढ़ता था ठीक है तो मैं आपको बोलूँगा फीमेल में है अगर आप SC है और HT है तो थोड़ा उमीद लगा सकती है और अगर आप मेल में है जंडल में है तो आप फिजि होता है तब तक के लिए दोस्तो जाए हिंज भारत